सो हेलो नमस्कार एवरीवन, मैं आपकी होस्ट आलिया एक बार फिर से आप सबका स्वागत करती हूँ हमारे आपके official YouTube channel Yamuna express पे Gurudev Real Estate में। तो हम आगे आज फिर से jewar Airport के पास जो न्यू अपडेट आ रही है यमुना प्राधिकरण की तरफ से, वो लेकर सामने आए हुए हैं और क्या अपडेट है वो बताते हैं। उसके साथ साथ मैं आपको एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ जो मेरी पिछली वीडियो में आपने देखा था, जो आपकी बाइक रेस होने वाली थी बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट में, जो आप देख रहे थे, उसके लिए भी जो एनओसी मांगी गई थी प्राधिकरण को जो दी गई थी, उसका भी अप्रूवल आ गया है। तो सितंबर में ये जो राइडर्स हैं या फिर जो एक तरह से स्पोर्ट्स से ताल्लुक़ रखते हैं, जिनको बड़ी दिलचस्पी है, वो ये उनके लिए बड़ी खुशी की बात है कि उसमें भी अथॉरिटी ने अप्रूवल दे दिया है और बहुत सारी चीज़ें उसमें कंडीशन रखी गई है, उसमें से रेवेन्यू कैसे जनरेट होगा वो सारी चीज़ें देखते हुए अथॉरिटी ने सारी चीज़ों को डिक्लेयर कर दिया है और अब सितंबर में आपको वो रेस होती हुई दिखेगी वहाँ पे। तो ये एक छोटी अपडेट थी, मैंने कहा मैं आपको दे दूँ। उसके साथ ही साथ अब चलते हैं जो नई न्यूज़ आई है jewar Airport से, उस पर देखते हैं किस तरह से। बड़ी खबर, नोएडा एयरपोर्ट के चारों तरफ बनेगी सड़क, किसानों की आपत्ति खत्म। तो अब आप एयरपोर्ट के चारों ओर देख सकते हैं कि आपको रोड साइजेस देखने को मिलेंगे, रोड देखने को मिलेंगी और बड़ी रोड साइजेस देखने को मिलेंगी। तो ये काफ़ी बड़ी खबर है। jewar Airport के उत्तर और पूर्व दिशा में 100-100 मीटर चौड़ी सड़क बनाने के लिए ज़मीन खरीद की प्रक्रिया में किसानों की आपत्ति के बाद यमुना प्राधिकरण ने नया रास्ता निकाल लिया है। दिसंबर तक इस सड़क को बनाया जाना है, इसलिए एयरपोर्ट के दूसरे चरण के लिए अधिग्रहित की जा रही जमीन में यह सड़क बनाई जानी है। यह सड़क 75 मीटर चौड़ी होगी, इसकी लंबाई 10.6 किलोमीटर है। तो 100-100 मीटर चौड़ी रोड आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी jewar Airport के साइड्स में। एयरपोर्ट की कनेक्टिविटी के यह कदम अहम है। यमुना प्राधिकरण ने एयरपोर्ट के उत्तर और पूर्व दिशा में 100-100 मीटर चौड़ी सड़क बनाने की योजना बनाई। किसानों से सहमति के आधार पर जमीन खरीदने के लिए विज्ञापन निकाले और किसानों से आपत्ति मांगी। इसके बाद किसानों ने अपनी आपत्ति लगा दी। अगर अधिग्रहण किया जाता तो उसमें सभी आ, सभी आ, समय लगता, जबकि दिसंबर तक इन सड़कों को बनाया जाना है। इसके बाद दूसरे विकल्पों पर विचार किया जाएगा। तो मेन पॉइंट यहाँ से आप ये समझ सकते हैं कि दिसंबर तक ये रोड आपको बनी हुई दिखेंगी, इनको बनाना है, दिसंबर तक में ही इनका टाइम है बनाने का। इसके बाद दूसरे विकल्पों पर विचार किया गया। jewar Airport के दूसरे चरण के लिए तेरह सौ पैंसठ हेक्टेयर ज़मीन खरीदी जा रही है, इसका अधिग्रहण हो रहा है। दूसरे चरण में 45 मीटर चौड़ी रोड का प्रावधान है। यह सड़क उसी तरह बनाई जानी है जिस तरह एयरपोर्ट की कनेक्टिविटी के लिए 100-100 मीटर चौड़ी रोड बनाई जानी है। तो ये आप यहाँ से समझ सकते हैं किस तरह से कितनी जल्दी ये बनाई जा रही है।
स्वामित्व नागरिक उड्डयन विभाग के पास। अब इस 45 मीटर चौड़ी रोड को 75 मीटर कर दिया गया है। दूसरे चरण में इस रोड की चौड़ाई बढ़ा दी है। jewar Airport की भूमि का स्वामित्व नागरिक उड्डयन विभाग के पास है, इसलिए नगर उड्डयन विभाग के अपर मुख्य सचिव एसपी गोयल की मोहर के बाद इस पर काम किया गया है। अब सड़क बनाने के लिए अलग से ज़मीन खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उत्तर दिशा में 6 किलोमीटर लंबी सड़क बनाई जाएगी, जबकि पूर्व दिशा में इसकी लंबाई 4.6 किलोमीटर होगी, इसकी चौड़ाई 75 मीटर होगी। तो यहाँ से आप ये देख सकते हैं कि आप जो एयरपोर्ट के दोनों साइड में जो सड़कें बनेंगी वो कितनी चौड़ी हैं होने वाली हैं और कितनी जल्दी बन के तैयार होने वाली हैं। आप यहाँ से देख सकते हैं किस एक्टिव मोड में काम एयरपोर्ट के पास हो रहा है, एयरपोर्ट को कंप्लीट किया जा रहा है। जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट को बनाने में किस तरह से स्पीड में वर्क हो रहा है ये आप यहाँ से समझ सकते हैं। तो इसलिए बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट है आपके लिए, यहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट करिए, अपडेट्स देखते रहिए आप। मैंने आपको गौतम जो ये आपका बुद्ध सर्किट है, इसमें होने वाली जो मोटर रेस है वो भी मैंने उसकी भी अपडेट दे दी है कि आप सितंबर में वो भी देख सकते हैं। तो बहुत अच्छा एटमॉस्फेयर क्रिएट होने वाला है इस पूरी लोकेशन पे। तो जो भी इन्वेस्टमेंट का प्लान कर रहे हैं बहुत जल्दी करिए और बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट करिए। उसके लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे official YouTube channel Yamuna expressway Gurudev real estate के कमेंट सेक्शन में। साथ ही साथ आपके पास कुछ नंबर है nine eight seven three double four two nine seven one, nine six six seven five one nine zero zero two, nine nine five eight five four eight six four one. तीनों नंबर पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। कॉल के थ्रू ऑन कॉल आप हमसे जुड़ सकते हैं। जो भी क्वेश्चंस क्वेरीज होती है वो आप हमसे डिस्कस कर सकते हैं। साथ ही साथ ये हमारा Office Address है AC fourteen P Ansal Golf Link one, Adjoining Yamuna Expressway Authority, Greater Noida. इस एड्रेस को फॉलो करके आप हमारे ऑफिस आ सकते हैं, हमसे मीटिंग कर सकते हैं। जो भी क्वेश्चंस क्वेरीज होती है वो आप यहाँ पे हमसे डिस्कस कर सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ जो jewar Airport के पास से और यमुना प्राधिकरण की तरफ से आ रही है। तो फिलहाल के लिए दें मुझे इजाज़त। Thank you so much.